लोकसभा चुनाव के दौरान से अब तक BJP और विपक्षी गठबंधन इंडिया में संविधान को लेकर आरोपों प्रत्यारोपों के बीच आज उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री और बसपा सुप्रीमो मायावती ने संविधान के मुद्दे को लेकर दोनों गुटों पर जमकर निशाना साधा है। मायावती ने दोनों पक्षों पर आरक्षण खत्म करने की मंशा रखने का आरोप लगाते हुए कहा कि सत्ता पक्ष और विपक्ष के लोग आपस में मिले हुए हैं और वो संविधान में एससी, एसटी, ओबीसी को दिए गए आरक्षण को खत्म करना चाहते हैं या फिर उसे निष्प्रभावी बनाना चाहते हैं। यही कारण है कि ये लोग पूरे देश में जाति आधारित जनगणना नहीं कराना चाहते। विपक्ष ये बात कहता रहता है लेकिन उसे इतनी गंभीरता से नहीं लिया जाना चाहिए। ये लोग आपस में मिले हुए हैं और इसीलिए ये लोग जाति आधारित जनगणना नहीं कराना चाहते। ये लोग सिर्फ अपने वोट के लिए राजनीति कर रहे हैं। सुनिए मायावती का ये बयान।
सत्ता व विपक्ष ने अब तक अंदर अंदर मिलकर संविधान में इतने ज़्यादा संशोधन कर दिए, अमेंडमेंट कर दिए हैं कि अब ये बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मंशा वाला समतामूलक, धर्मनिरपेक्ष एवं बहुजन हिताय वाला संविधान नहीं रहा है, बल्कि अधिकांश अब ये जातिवादी, सांप्रदायिक एवं पूंजीवादी संविधान ही बनकर रह गया है। साथ ही अब सत्ता व विपक्ष के जातिवादी मानसिकता के लोग अंदर अंदर मिलकर यहाँ एससी, एसटी व ओबीसी वर्गों का खासकर शिक्षा एवं सरकारी नौकरियों आदि में इन्हें बाबा साहब की बदौलत से मिले आरक्षण को ख़त्म करना चाहते हैं या फिर इसे निष्प्रभावी बना के इन्हें यहाँ ये सभी पार्टियाँ इसका पूरा लाभ, यहाँ ये सभी पार्टियाँ इसका पूरा लाभ इन्हें नहीं देना चाहती हैं। इसलिए अब संविधान को बचाने के नाम पर वह इसकी आड़ में सत्ता व विपक्ष द्वारा जो जातिवादी, सांप्रदायिक एवं पूंजीवादी राजनीति की जा रही है, तो उससे इन वर्गों के लोगों को कतई भी लाभ मिलने वाला नहीं है। और ये बात भी सर्वविदित है कि इस संदर्भ में खासकर Congress व BJP एंड कंपनी के लोगों ने अंदर अंदर मिलकर यहाँ अति पिछड़ों के आरक्षण को लेकर आई मंडल कमीशन की रिपोर्ट को भी अपनी सरकारों में, अपनी सरकारों में लागू नहीं होने दिया था। लेकिन श्री बीपी सिंह की बनी केंद्रीय सरकार में इसके लागू होने पर भी तब फिर इन दोनों पार्टियों ने, Congress and BJP and company के लोगों ने अर्थात इन दोनों पार्टियों ने पूरे देश में इसका पर्दे के पीछे से काफ़ी डटकर विरोध भी कराया था और इसको लेकर पूरे देश में ज़बरदस्त आंदोलन व तोड़फोड़ आदि भी खूब कराई गई थी। ये सब किसी से छिपा नहीं है।
Bureau report, India public Khabar. इस खबर पर आपका क्या कहना है कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। देश और दुनिया की बाकी तमाम बड़ी खबरों के अलावा इस खबर से जुड़ी तमाम लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहें India Public Khabar के साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।